जो लोग इस साल IBPS RRB PO and clerk पहली बार एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनको user interface के बारे में पता चलना चाहिए कि एग्ज़ाम का व्यू एग्जिट कैसा होगा। जैसा कि आपने मॉक टेस्ट में देखा होगा उसके सिमिलर ही होगा, परंतु मॉक टेस्ट से कुछ तो भिन्न है यहाँ पे, इसीलिए मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। तो नए उम्मीदवार जो है वो एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें एग्जाम में जाने से पहले, और IBPS RRB related पूरा वीडियो का प्लेलिस्ट, इंपॉर्टेंट टॉपिक का प्लेलिस्ट आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वो वीडियो ज़रूर से चेकआउट करें। तो आप जैसे ही एग्ज़ाम में जाओगे आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जहाँ पे आपको यूज़र आईडी और लॉगिन पासवर्ड, लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के बैठ जाना है, और जब आपको बोले तब आपको साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको इंस्ट्रक्शन पढ़नी है, 10 से 15 मिनट, 10 मिनट होती है जनरली, और आप इंस्ट्रक्शन के नेक्स्ट पेज पे क्लिक करोगे तो आपको नेक्स्ट पेज पे देखने को मिलेगा, और यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से मिल जाएगा, चूज़ योर डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज। अब डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज चूज़ करने का फ़ायदा ये होता है कि आप जिस लैंग्वेज में देखो, एक ऑप्शन तो होगा ही इंग्लिश हिंदी का, यानी आप अगर ये चूज़ करते हो ना तो आपका हर एक क्वेश्चन इस लैंग्वेज में डिस्प्ले होगा, यानी इंग्लिश लैंग्वेज में as well as Hindi language में। आपको ऊपर इंग्लिश में देखने को मिलेगा, नीचे हिंदी में। अगर आप दूसरा ऑप्शन चूज़ करते हो, जैसे कि अगर आप गुजरात स्टेट से हो तो आपने जो जो लोकल लैंग्वेज चॉइस की होगी उसका ऑप्शन यहाँ पे दिखाएगा। मैंने गुजरात चॉइस की है तो गुजरात दिखा रहा है, ठीक है, गुजराती दिखा रहा है। तो इंग्लिश एंड गुजराती अगर मैं चॉइस करूँगा तो मेरा हर एक क्वेश्चन इंग्लिश एंड गुजराती होगा। अब यहाँ पे सवाल आता है कि यार सर मैं लेटर ऑन लैंग्वेज चेंज कर सकता हूँ। देखो ये डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज है, यानी आपके सारे क्वेश्चन इसी लैंग्वेज में आएंगे या तो इसी लैंग्वेज में आएंगे। अब आपको पर्टिकुलर वो क्वेश्चन कोई दूसरी लैंग्वेज में देखना है, मतलब मैं इस लैंग्वेज को डिफ़ॉल्ट माना और अब मुझे देखना है कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन हिंदी में, तो मैं क्या करूँगा उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को यहाँ इस वाले टैब से चेंज कर सकता हूँ। बट सारे क्वेश्चन डिफ़ॉल्ट में तो आएंगे गुजराती और इंग्लिश में ही। अगर मैं ये चॉइस करता हूँ डिफ़ॉल्ट एज अ डिफ़ॉल्ट यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी, तो मेरे सारे क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी में ही आएंगे। बट मैं पर्टिकुलर क्वेश्चन को अगर देखना चाहता हूँ गुजराती में तो वो मुझे ऊपर से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो मैं गुजराती में कन्वर्ट कर सकता हूँ। आगे मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। आपको ये चेकबॉक्स चेक कर लेना है और चेकबॉक्स चेक करने के बाद आप जाओगे तो I am ready to begin ये एनेबल हो जाएगा, और आप जैसे ही क्लिक करोगे इस पर I am ready to begin तो आपको आ, अपना एग्ज़ाम स्टार्ट होता हुआ दिख जाएगा। स्टार्ट होते हुए यहाँ पे देखो एक ही टैब रखा है तो यहाँ पे आपको एक ही नाम मिल रहा है, ठीक है। आपके दो सब्जेक्ट होंगे तो यहाँ पे रीजनिंग होगा और ऐसा ही एक और टैब बना होगा जिसका जहाँ पे क्वांट लिखा होगा, ठीक है। रीजनिंग के 40 क्वेश्चन तो यहाँ पे एक से एक ले, से लेके 40 नंबर यहाँ पे दिखेंगे, और क्वांट पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ से क्वांट को एक से चालीस नंबर क्वांट का दिख जाएंगे और यहाँ पे सवाल दिखेगा। अब जैसा कि हमने इंग्लिश और हिंदी लिया है तो यहाँ पे मुझे क्वेश्चन इंग्लिश में डिस्प्ले हो रहा है, हिंदी में भी डिस्प्ले हो रहा है और हर एक ऑप्शन इंग्लिश हिंदी दोनों में डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। मुझे जो चॉइस करना है मैं सिलेक्ट करूंगा, इस पर टेक करके और सेव एंड नेक्स्ट कर दूंगा। अब सेव एंड नेक्स्ट करने से ये मेरा ऑप्शन सबमिट हो जाएगा, मतलब वापस से मैं चेंज करना चाहूँगा तो चा, करना चाहता हूँ तो मुझे इस क्वेश्चन पे आके क्लियर रिस्पॉन्स दबाना है, ये वाला बटन, तो मेरा रिस्पॉन्स क्लियर हो जाएगा और मैं दूसरा चॉइस कर सकता हूँ, ठीक है। और फिर सेव एंड नेक्स्ट करना ज़रूरी है क्योंकि तो ही दूसरा ऑप्शन आपका माना जाएगा, वरना क्लियर रिस्पॉन्स करेंगे तो वो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिलेक्ट करके सेव एंड नेक्स्ट। अब आपको कुछ डाउट है तो अगर आप करना चाहते हो उसको mark for review, answer tick भी करना चाहते हो और मार्क फॉर रिव्यू भी करना चाहते हो तो आपको आंसर टिक करके mark for review and next click करना है। ध्यान रहे इसमें क्वेश्चन का आंसर सबमिट हुआ है, यानी आपने भले ही उसको मार्क फॉर रिव्यू किया है बट क्वेश्चन का आंसर सबमिट हुआ है। अब आप उसको दोबारा देखने जाओ या ना जाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका वो आंसर सबमिट होगा। आपने केवल मार्क फॉर रिव्यू करके क्वेश्चन को आगे जाने दिया है तो वो क्वेश्चन कोई भी ऑप्शन ऑप्ट नहीं किया है तो आपको उसमें आ, कोई इनपुट नहीं मिलेगा, मतलब आपने वो क्वेश्चन अनअटेम्प्टेड है ऐसा ही रहेगा। तो मैं आपको बता दूं कलर कैसा होगा। देखो इस कलर का मतलब है कि आपने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। इस क्वेश्चन का मत, ऐसे वाले सिंबल का मतलब है कि आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट तो किया है बट मार्क फॉर रिव्यू है, यानी आप रिविजिट करके चेंज करना चाहते हो तो आपकी मर्जी है। आपने ये क्वेश्चन पर्पल कलर में आ रहा है, यानी ये क्वेश्चन मैंने मार्क फॉर रिव्यू किया है, इसको मैंने अटेम्प्ट नहीं किया है, मैंने इसको आ, मतलब जो आ, उसका आंसर नहीं दिया है। और इस क्वेश्चन पे मैं अभी हूँ जो आ, अभी तक आंसर नहीं दिया है, और ये सारे क्वेश्चन मेरे अभी तक विजिट करने बाकी हैं, मैं वहाँ उस क्वेश्चन तक पहुँचा ही नहीं हूँ। मेरे ख्याल से आपको कलर कोड पूरा समझ में आ गया होगा। और आप अगर इंग्लिश और हिंदी से अगर आप गुजराती में क्वेश्चन देखना चाहोगे तो आप यहाँ पे टैप करोगे ना तो आपको दूसरी लैंग्वेज मिल जाएगी, English and Gujarati. English and Gujarati करोगे तो आपको वही क्वेश्चन इंग्लिश और गुजराती में देखने को मिलेगा जो यहाँ पे था इंग्लिश और हिंदी में, समझ गए। बट सारे क्वेश्चन डिफॉल्ट में जो लैंग्वेज चॉइस करोगे वही कॉम्बिनेशन में आएंगे, पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए फिर आपको चेंज करना रहेगा, ठीक है। और आप आंसर ऑप्ट करके सेव एंड नेक्स्ट करते जाओगे, ठीक है। टाइम कंप्लीट हो जाएगा तभी आपका ये सबमिट बटन एनेबल होगा। जैसे ही सबमिट बटन एनेबल होगा, या तो आप सबमिट करोगे या तो टाइम खत्म हो जाएगा तो वो ऑटो सबमिट हो जाएगा। ऑटो सबमिट हो जाएगा तो आपको एग्जाम समरी कुछ इस प्रकार से दिखेगा, जहाँ पे सेक्शन नेम यानी यहाँ पे रीजनिंग होगा और क्वांट भी होगा, तो आपको ऐसा दिखाएगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं तो फोर्टी है, फोर्टी है, ऐसा दिखाएगा। आपने कितने आंसर किए यहाँ पे दिखाएगा, नॉट आंसर्ड किए वो यहाँ पे दिखाएगा, मार्क फॉर रिव्यू कितने किए वो दिखाएगा। आपने मार्क फॉर रिव्यू किए और उसके आंसर भी किए तो वो भी यहाँ पे दिखाएगा, और नॉट विजिटेड होंगे वो भी यहाँ पे दिखाएगा।
आपको ध्यान रखना है, अगर आप नोट डाउन कर रहे हो तो आंसर्ड और मार्क फॉर रिव्यू वाले आपको नोट डाउन कर लेने चाहिए, वो आपके अटेम्प्ट में काउंट होंगे जो आपने अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है। तो अगर आप मार्किंग लेके आते हो कि मैंने रीजनिंग में छत्तीस अटेम्प्ट किए हैं, तो आपको देखना है कि यहाँ पे पैंतीस है और यहाँ पे एक है, तो पैंतीस और एक छत्तीस हो जाएंगे, क्योंकि आपने मार्क फॉर रिव्यू भले ही किया हो बट उसको आंसर्ड भी किया है तो आपका वो आंसर रिजल्ट में इवेल्युएट होगा। क्लियर है? ठीक है, आप ये अपने हाथ में नोट डाउन कर सकते हैं और नोट डाउन करने के बाद नेक्स्ट क्लिक करके आगे निकल जाए। नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो आपको फीडबैक का फॉर्म भरे को पूछेगा, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सबमिट का बटन मिल जाएगा। सबमिट करके आपको ओके करके एग्जाम से बाहर निकल जाना है। तो बस इतना ही प्रोसीजर है और काफ़ी फ्रेंडली, यूज़र फ्रेंडली है और आसानी से आप उसको एडेप्ट कर लोगे। जस्ट ध्यान रखना कि लैंग्वेज का प्रेफरेंस कैसे रखना है, ठीक है। एग्जिट एग्जाम अंत में करोगे तो अच्छी बात है, नहीं करोगे तो कोई इशू नहीं है। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी एग्जैक्ट इंटरफेस के बारे में पता चले। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दो ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन पूरा मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में।